हलो एव्रिवान वेल्किम बैक टो आर चानल स्टडी आईक्यू जुडी श्री दिस इस मी अर्जिता एंड आज की इस पुर्टिकलो सेशन में बात करेंगे निठारी कांट के जज्जमेंट के बारे में डिसिजन के बारे में जो कि कल अलाबाद हाई कोट ने दिया है तो बी ऑनेस्ट बहुत ही अनेक्सपेक्टेड टाइप का जज्जमेंट रहा है ठीक है कंसेडरेंग की बहुत एक लंबा लीगल बाटल उन बच्चों के पेरेंट्स ने उनके गाडियन्स ने यहाँ पे लड़ा है जिन बच्चों की डेथ यहाँ पे इस निठारी कांट में हुई थी ठीक है तो 17 साल से इतना लंबा केस यहाँ पे आपका चल रहा था बार बार इन लोगों को डेथ पेनल्टी यहाँ पे दी गई लेकिन कल शॉकिंग ली अलाबाद हाई कोट का जो डिसिजन आया है जो फैसला आया है उसमें बेसिकली इनकी जो फासी की सजा है उस यह जो केस है आपका उस जमाने में उस समय में जब यह हुआ था तो बहुत जादा फेमस हुआ था हमारे देश में मतलब सीरियल किलर मतलब पहला ऐसा टाइब का सीरियल किलर जहां पे इतनु असारे बच्छों की डेत हो गई थी और जिस बहरह ही से इन बच्चों की डेत तो उसके बाद भी ऐसे क्या वज़ाए थी, क्या रीजन्स थे, जिसकी वज़े से अलाबाद High Court ने इन दोनों को यहां पर रिहा कर दिया, तो इसके बारे में डिस्कुस करेंगे, लेकिन सेशन स्टार्ट करने के पहले, तो गाईज अगर आप इंस्टाग्राम या टेलेग् यूज करते हो, तो आप मेरे साथ यहां पर कनेक्ट कर सकते हो, ताकि अगर आपका कोई डाउट है, कोई question है, तो वो आप यहां पर पूछ सकते हैं, जो भी मेरे सेशन होते हैं, उनकी information आपको मेरे टेलेग्राम ग्रूप के थ्रू मिलती रहेगी, आप में से जो लोग प्यारी स्कोर्स में जुड़के कर सकते हो, जिसमें आपको prelims, mains और interview, तीनों की preparation करवाई जाएगी, और English और Hindi medium, दोनों के लिए कोर्स आपका available है, ठीक है, तो 24999 इसका प्राइज है, अगर आप 2 साल के लिए स्कोर्स को लिना चाहते हो, और 29999 है, अगर आपको 3 साल के लि और क्या-क्या चीजें, इन्रोल करने के बाद आपको मिलेंगी, यह सब कुछ मैं एक बार आपको session के end में explain कर दूँग, ठीक है, तो guys पहले brief में मैं आपको बता देती हूं कि यह निठारी killings exactly क्या था, तो देखिए 2005 या 2006 की बीच का यह पूरा incident है, जहां पे निठारी कर बगरा करवाने भी जाते थे पुलिस वालों के पास, तो पुलिस वालों उस चीज़ को seriously यहां पे नहीं लेते थे, ठीक है, जिसकी बजह से यह जो parents थे सारे यह court में गए, और court ने आपको पुलिस को instructions दिये थे कि यह क्या reason है, बच्चे क्यों गायब हो रहे हैं, ठीक है, इस मामले में आपको यहां पर investigation वगरा करना चाहिए, उसके बाद जो है, जहां पर जिस इलाके में यह सारे बच्चे आपके missing हो रहे थे, उस इलाके में आपका एक घर था, ठीक है, जो की एक accused को यहां पर belong करता था, ठीक है, उनकी घर के पास में जो drain था, उसमें से कुछ बच्चों के body parts, कुछ skeleton वगरा जो है, वो वहां से मिलने लग गए, तो बहुत सारे लोगों को लगा कि भई, यह जो है कोई, मतलब इनो, maniac है, कोई psycho killer है, जो की बच्चों को इस तरीके से मारता फिर रहा है, और उनकी dead bodies को यहां पर जो है, डम करता जा रहा है, तो basically, पां के chop off करके, जगा जगा फेकते फिर रहे हैं, तो काफी सारे allegations इस case में लगे थे, जैसे neecrophilia, यानि कि यह भी बोला जा रहा था, कि भाई, जो लड़किया थी, ठीक है, उनको यहां पर kidnap करने के बाद, उनका murder करने के बाद, उनके साथ यहां पर rape वगरा किया जाता था, ठ करने की भी cases आपके आए थे, तो पुलिस ने जो है, बाद में इस case को CBI को transfer कर दिया था, ठीक है, तो CBI ने basically कुल बिला के 16 cases जो है, वो इन लोगों के against फाइल किये थे, दो accused थे यहां पर, एक थे आपके पंडेर, जिनका घर था ये, और सुरिंदर कोली, जो की इनके servant थे जो उस घर में इनका काम वगरा किया करते थे, तो इन दो लोगों के against यहां पर case वगरा फाइल किया था, अब एक चीज मैं आपको बता दू, कि यह जो पूरा case CBI ने, इन दोनों लोगों के against यहां पर बनाया था, ठीक है, इस case का कोई भी evidence नहीं था, evidence यानि कि इस case का किये गए थे, तो इस पूरे case का कोई भी evidence नहीं था, कोई भी strong evidence नहीं था, ना तो court के पास, ना पुलिस के पास, ना CBI के पास, ठीक है, ना ही इस case का कोई eyewitness वगरा था, तो यह जो पूरा case इन दो लोगों के against frame किया था, CBI ने, वो सिर्फ इसलिए frame किया था, क्योंकि ए बिखते थे, फिर पका के खा भी लेते थे, ठीक है, इस तरीके की बाते इनोंने बोली, and इनोंने ये भी बताया कि भाई, किस तरीके से मैंने nekrophilia किया, यानि कि कुछ लड़किया जिनकी death मैंने cause की थी, जिनका murder मैंने किया था, उसके बाद मैंने उनके साथ sexual intercourse यहाँ प इसके पास, ठीक है, अब ये जो confession है, इसी की वजए से यहाँ पर क्या हुआ, कि भाई, अलाबाद हाई कोट से जो यह दो लोग है, इनको यहाँ पर रिहा कर दिया गया, तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि टोटल, 16 cases जो है, इन लोगों, इन दोनों लोगों के against इन दर कोली, इन दोनों को यहाँ पर क्या किया जाता है, निठारी केस से, निठारी किलिंग से related, इन दोनों को यहाँ पर रिहा किया जा रहा है, एक्विट किया जा रहा है, और उसका रीजन यहाँ पर क्या है, कि भाई, कोट ने बोला है, कि इस केस में क्या-क्या यह allegation CBI का यह पुलिस का जो भी था इन दो लोगों के अगेंस्ट यह सिर्फ और सिर्फ इस बेसेस पर था कि भई सुरिंदर कोली का जो confessional statement था कि उन्होंने अपने क्राइम को confess किया था और उन्होंने अपने मालिक का भी नाम यहां पे लिया था तो उस confessional statement के अलावा पुल investigation आपका इस case का किया है तो अलाबाद High Court के दो judges का judgment यहां पे आपका आया है ठीक है जस्टिस अश्विनी कुमार मिश्रा और जस्टिस सैयद अफ्ताब हुसेन ठीक है तो इन्होंने पहली बाद तो CBI को यहां पे यह बोला है कि देखिए एक और एंगल जो इस पूरे case में बताया जा रहा था वो यह था कि शायर यह जो बच्चे किडनाप किये जा रहे थे और उनके body parts को काटा जा रहा था चॉप ओफ किया जा रहा था तो हो सता है इसमें organ trafficking की जा रही हो मतब जो होता ना लोगों के body parts काट के उनको बेच वगरा दिया जाता इंटरनाशनल मार् अंगल था कि क्या यहां पर बच्चों के body parts को काट के बेचा जा रहा था इंटरनाशनल मार्केट में इस अंगल की उपर ना तो पुलस ने ना ही CBI ने कभी investigation किया तो पहली चीज तो court ने यहां पर बही बोला कि देखिए इस पूरे case में हो सकता है कि इन बच्चों की death organ trading क के लिए की जा रही हो इनके body parts को बेचा जा रहा हो international markets वगरा में लेकिन इस मुद्दे के उपर investigation ही नहीं हुआ बलकि court का यहां पर कहना है कि यह जो पांडेर जी का बंगला था ठीक है जिसके आसपास से यह सारे dead bodies आपकी जो है dead bodies के इन बच्चों के body parts recover वगरा हुए थे इनके जो neighbor थे यानि कि इनके घर के बगल में जो एक घर था ठीक है उस person को कुछ समय पहले ही jail हुई थी क्योंकि वो इसी तरीके से illegal organ trading वगरा किया करते थे लोगों के body parts जो है वो काट काट के बेचा करते थे तो court का पहला तो यहां पर यही कहना था कि आपने इस angle को यहां करना चाहा रहा था तो हो सकता है यहां पर illegal organ trading वगरा की जा रही हो लेकिर इस चीज को इस case में बिल्कुल भी investigate यहां पर नहीं किया गया इसके बाद दूसरी चीज यहां पर अलाबाद High Court ने यह बोली कि देखिए court के पास मतलब CBI के पास यह पुलिस के पास यह बोलने का कि भाई सुरिंदर कोली ने यह सारे murders वगरा किया है यह सारे offense वगरा किया है या उनके मालिक ने यहां पर किया है इस चीज का court के पास कोई भी और सबूत तो है था नहीं CBI पुलिस ने और भी कोई सबूत यहां पर पेश नहीं किया सबूत सिर्फ एक था वो था सुरिंद वगरा record किया जाता है ठीक है तो उसके पहले उस व्यक्ति का medical examination होना जरूरी होता है medical examination इसलिए जरूरी होता है क्योंकि हो सकता है वो confession उस आदमी ने दिया क्योंकि पुलिस ने उसके साथ torture किया हो पुलिस ने उसको मारा पीटा हो और जबरदस्ती उससे वो confession वहां पे नि सुरिंदर कोली का ये कहना था कि भाई ये जो मेरा confession है जिसके basis पे मुझे फसाया जा रहा है इस case में ये मेरे साथ physical torture करके मुझसे जो है वो निकलवाया गया है तो court के लिए अलाबाद high court के लिए चीज यहां पे बहुत जादा shocking थी कि भाई पुलिस ने पहले सुरिंदर क को अपने पास साथ दिन रखा 60 डेस तक कंटेनूसली वो उनकी कस्टेडी में था ठीक है और उसके बाद बिना किसी medical examination के उस person का confessional statement यहां पे record कर वा लिया गया तो court ने बोला कि वो person जब बोल रहा है कि भाई मुझसे confession जो है पुलिस बूटालिटी कि थरो निकलवाया गय है तो हम कैसे rely कर रहे है कि वो confession सही है कि गलत है मताब यह तो बहुत बड़ा allegation यहां पे हो गया ना तो यानि कि वो confession जिसके basis पर यह पूरा case built up था जिसके basis पे इन दो लोगों को सजा सुनाई जा रही थी death penalty दी जा रही थी वो confession ही इस case में court ने बोला कि reliable नहीं है क्योंकि court का गहना था कि देखिए in cases में जब कोई भी सबूत नहीं मिलता है जब कोई भी evidence नहीं मिलता है तो ऐसे cases कई बार देखे जाते हैं जहां पे person के साथ मार पीट करके उसके साथ physical torture करके brutality करके उससे confessional statement यहां पे निकलवाया जाता है तो अगर आपने confessional statement निकलवाते time आपन RPC में उसे यहां पे court ने ठीक तरीकिसे जो है वो follow नहीं किया है और देखिए उनके confession पे सबसे बड़ा सवाल इसलिए भी उठता है क्योंकि सुरंदर को लिए चीज स्टार्टिंग से बोलते आ रहे हैं जो accused है कि मुझसे जो confession निकलवाया गया है यह मुझे torture करके निकलव निकलवाया गया है तो फिर court का यही कहना था कि देखिए जब तक उस person का medical examination नहीं होता हम उस confession को यहां पे reliable नहीं मान सकते मतलब court के लिए वो confession जो है zero के बराबर है नल के बराबर है यानि उसके बर भरोसा यहां पे किया ही नहीं जा सकता क्योंकि वो person बोल रहा है कि मुझ नहीं होगा तब तक हम यह proof कैसे करते हैं मताब हम चीज पर इस चीज पर belief कैसे करें कि वो confessional statement सही है या पुलिस ने जो है जबरदस्ती हाँ पर निकलवाया है ठीक है तो basically court का यहां पर अलाबाद high court का यहां पर यही कहना था दूसरी चीज अलाबाद high court का कहना था कि accept कर रहा है confess कर रहा है यह मर्जी से कर रहा है या इससे निकल वाया जा रहा है तो वह record जो मेगस्टिटन किया है उसमें भी basically फिर दूसरी चीज कोट का यहां पर यह कहना है, कि देखिए स्टार्टिंग से, जब से यह केस आपका स्टार्ट हुआ, जब से दो लोग यहां पर पकड़े गए, स्टार्टिंग से पुलिस, CBI यही बोल रहे थे, कि यह दो लोगों ने मिलके पूरे क्राइम को अंजाम दि दिया गया, तो कोट ने पूछा कि भाई, इसका भी क्या रीजन है, पहले जब केस स्टार्ट हुआ है, जब केस का इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हुआ था, तब आप बोल रहे थे, कि अच्छा, दोनों लोगों ने मिलके क्राइम किया है, दोनों आपके यहां पर अपक आपने पूरा गिल्ट, पूरा क्राइम का जो ब्लेम था, वो मालेक से उठा गे नौकर के उपड़ यहां पर शिफ्ट कर दिया, भाई, किस बेसिस पर क्या सबूत था आपके बास उस चीज का भी, ठीक है, चलो आपने नौकर के उपड़ यहां पर पूरा ब्लेम बोलता है, कि हर इंसान को अपने आपको डिफेंट करने का पूरा पूरा राइट है, सरकार की जिम्मेदारी है कि उस परसन को लीगल एड यहां पर प्रोवाइट किया जाए, ताकि वो अपना पक्ष ठीक से कोट के सामने हाँ पर रख सके, तो अलाबाद हाई कोट ने यह हम इस मामले की जो सीरिसनेस है वो बिल्कुल समझते हैं, no doubt, उन बच्चों के साथ, उन लड़कियों के साथ जो हुआ वो बहुत जादा बुरा था, ठीक है, इतनी दर्दनाक, इतनी इन्हूमेन डेथ उन बच्चों की यहां पर कॉस की गई, बट अट अट दू सेम टाइ उसको अपने आपको डिफेंट करने का राइट नी मिला क्योंकि उसको लीगल एड नहीं प्रोवाइट करवाया गया, तो कोट ने बोला कि यह जो है फिर बहुत बड़ा जस्टिस का मिस्कारिज, यानि की जो प्रिंसिपल्स ऑफ नाच्रल जस्टिस हैं, उनका बहुत बच्चों की डेथ वगरा कॉस की है, उसका सबूत एकलौता एविडेंस एक ही था, वो था सुरिंदर कोली का ये कनफेशन, और जो मैंने आभी तक आपको बताया, कि उस कनफेशन को ही कोट ने बोल दिया, कि ये कनफेशन सही नहीं है, रीजन बिंग कि उस कनफेशन के उ कोल दिया कि वो कनफेशन ही आपका रिलाइबल नहीं है, तो इसी कनफेशन के बेसिस पे, जो सुरिंदर कोली के मालिक थे, यानि कि मिस्टर पांडेर साप थे, मौयंदर पांडेर थे, इनको सजा दी जा रही थी, तो जब नौकर को ही यहां पर रिहा कर दिया, उसके कनफ कनफेशन के उपर बेस था, अब जब वो कनफेशन पर ही कोट रिलाइबल नहीं कर रहा है, उस कनफेशन को ही कोट अन्रिलाइबल मान रहा है, तो ऐसे में मौनिंदर पांडेर के अगेंस तो कोई केस यहां पर बनी नहीं सकता फिर, तो यह रीजन है बेसिकली, जिसके यहां पर ड्रॉप कर दिये गए है, लेकिन जो नौकर था, सुरिंदर कोली, उनको पूरी तरीके से अभी फ्री नहीं किया गया है, क्योंकि एक केस अभी भी उनकी अगेंस्ट पेंडिंग है, जिसके उनको लाइफ इंप्रेजनमेंट की सजा यहां पर सुनाई गई है, ए इठारी किलिंग से रिलेटेट इन दोनों लोगों की अगेंस्ट, उनको यहां पर खतम कर दिया गया है, हटा दिया गया है, सो आई होब गाईज यह केस यहां पर आपको क्लियर हो गया होगा, बाकी आपका क्या व्यूपॉइंट है, आपका क्या ओपीनियन है, क्योंकि मै ने लीगल पॉइंट के साथ, आपको इस केस में इस विडियो में बताया, कि अलाबाद हाई कोट का exactly reasoning यहां पर क्या रहा है, क्योंकि देखिए, लेमान की तरह, हम जो है, यह नहीं बोल सकते कि इनसाफ हुआ है कि नहीं हुआ है, हमें again, लीगल प्रिंसिपल्स के उपर ही भी की है, ठीक है, और सबसे बड़ा जो miscarriage of justices case में, अलाबाद हाई कोट का कहना था कि हो रहा है, कि भाई, जो accused है, ठीक है, जिसको आप guilty ठहराने की कोशिश कर रहे हो, उसे अपने आपको represent करने का भी righteous case में यहां पर नहीं मिल रहा है, तो यह सारे basically reasons थे, कि भाई, confession statement का सही तरी के से record ना किया जाना, ठीक है, proper case में investigation ना होना, और तीसरा आपका कि भाई, जो accused है, उसे यहां पर legal aid ना मिलना, उसे एक proper legal representation यहां पर नहीं मिलना, तो to sum it up, यह तीन reasons है basically, जिनकी वजह से, इन दोनों लोगों को यहां पर रहा कर दिया गया, ठीक है, so I hope यह case यह यहां पर आपको clear हो गया होगा, now, जैसे कि मैंने आपको session के starting में बताया था, कि guys, आप में से जो लोग जुरीष्री exams की तियारी कर रहे हैं, तो study IQ जुरीष्री का, नया life foundation batch, batch number 8, यहां पर start होने जा रहा है, कब से 20th of October, यानि कि 3 दन के बाद, ठीक है, तो आप किसी भी state को अगर target कर रहे हो, आप इस course में enroll कर सकते हो, जिसमें आपको prelims, mains और interview, तीनों की preparation करवाई जाएगी, और English और Hindi medium, दोनों में यह course यहां पर आपका available है, ठीक है, तो इसमें आप enroll कैसे करोगे, आपको जाना है Google पे, और search करना है study IQ, जुरीष्री, ठीक है, सर्च करके का जो prize है, वो 40,000 नहीं है, इस course का prize है 24,999, और 2 साल की validity के साथ, यह course यहां पर आपको मिलता है, अब इस course में है क्या-क्या, तो देखिए, course में आपको मिलती है, life classes, ठीक है, online classes है, यानि कि आपके जो भी doubts है, जो भी question है, आप इन class में faculty से पूछ सकते हो, ठीक है, हर student के प कुछ इस course में आपको पढ़ाया जाएगा, वो basic से होगा और zero level से होगा, ठीक है, और detail में cover करवाया जाएगा, इसके साथ-साथ, daily MCQs आपको यहां पर मिलेंगे, prelims के exam को crack करने के लिए, ठीक है, daily MCQ practice यहां पर आपको करवाई जाती है, notes मिलते हैं आपको, prelims के लिए अल आपकी GK और current affair की classes हो गई, ठीक है, legal current affair आपका हो गया, यह सब कुछ भी आपका इस course के अंदर में included रहता है, इसके अलावा आपके local laws हो गए, ठीक है, हर state judiciary में अपने अलग-अलग local laws भी आते हैं, तो वो भी आपको इस course में cover करवाई जाते हैं, ठीक है, और इसके साथ-स Judiciary की पूरी preparation इस course में आपको करने को मिलती है, और एक अच्छी बात इस course की यह है, कि यहाँ पे हर student के पास अपना खुद का एक personal mentor भी होगा, तो अगर class के बाद भी, ठीक है, आपके कुछ doubts है, कोई question है, कोई query है, तो आप अपने mentor से यहाँ पे discuss कर सकते हो, ठीक है, तो आ आपने क्या करना है, add promo code लिखा है, वहाँ पे click करना है, और left side पे जाना है, left side में देखना, नीचे एक box बना होगा, एक डबबा बना होगा, ठीक है, तो वहाँ पे जाके आपको enter coupon code जहां लिखा है, वहाँ enter करना है ARJ, मेरे नाम के starting के तीन अक्षर, ठीक है, और जैसे ही enter करोगे, तो you will see, कि 24999 में, यह पूरा course यहाँ पे आपको मिल जाएगा, दो साल की validity के साथ, 24 महिनों के लिए, तो 10 से 12 महिने में आपका syllabus हम यहाँ पे complete करवा देंगे, but course का access आपके पास 2025 तक रहेगा, तो जितनी live classes आपकी हुई थी, आप इनको 2025 तक recorded form में access कर सकते हो, ज अगर आप में से कोई इस course को तीन साल के लिए लेना चाहता है, तो सेम ARJ discount code यूज करके, आप इस course को तीन साल के लिए भी ले सकते हो, 29999 में, यह आपको तीन साल के लिए मिल जाएगा, तो आप में से जो लोग मेरी mentoring और मेरी guidance पे त्यारी करना चाहते हैं, उसका एक ही discount code ह है, that is ARJ, ठीक है, इसके साथ साथ, जैसे ही आप life batch में enroll करोगे, तो study IQ जुडिश्री का जो महापाइक का course है, यह आपको life batch के साथ, एकदम free of cost included मिल जाएगा, तो महापाइक basically है क्या, तो 16 states हैं, जुडिश्री के, जुडिश्री के exam majorly करवाय जाते हैं, उन 16 states की life course, ठीक है, तो जैसे ही कोई student life batch के लिए enroll करता है, उसको महापाइक उसके साथ free of cost मिल जाता है, and यहाँ पर नीचे अलग-अलग states के individual state specific courses भी available है, बढ़ एक चीज मैं clarify कर दू, कि यह जो state वाले courses है, यह जो महापाइक का course है, इन में होती है सिर्फ recorded classes, यह life classes नहीं है, तो अगर आपको life classes चाहिए, वो सिर्फ foundation batch में आपको मिलेंगी, ठीक है, and कुछ और भी चीज़े जैसे daily MCQs, prelims और mains के notes, mentorship, mains answer writing, यह सब कुछ भी आपका सिर्फ live batch में available है, तो accordingly आप decide कर सकते हो, कि आपको कौन से course के लिए जाना है, but किसी भी course के लिए आप जाएं, तो एक ही code है, that is ARJ, और live batch के लिए इन्रोल करना है, तो यह जल्दी से कर लो, क्योंकि तीन दिन के बाद, यानि 20 October से, यह नया batch आपका स्टार्ट होने वाला है, ठीक है, so guys, this is all from my end in this particular session, I hope session आपको अच्छा लगा, अगर ऐसा है, तो please like it, please share it, and channel अगर आपने अभी तक subscribe नहीं किय है, तो जल्दी से channel को भी subscribe कर लीजे, so I'll see you guys soon, तब तक ली take care, all the best for your preparation, bye-bye.